The Conjurer's Revenge by Stephen Leacock Summary. जादूगर ने लोगों का ध्यान बुलाया और एक खाली कपड़ा दिखाया। उसने कहा, प्रेस्टो। उसने सुनहरी मछली का कटोरा निकाला। हॉल के आसपास के लोगों ने सोचा कि उसने यह कैसे किया, लेकिन सामने की सीट पर क्विक मैन ने लोगों के लिए एक बड़ा काना फूसी में कहा कि उनकी आस्तीन थी। तब हर कोई हॉल दौड़ फुसफुसाए कि वह इसे अपनी आस्तीन था। तब हर कोई हॉल दौड़ फुसफुसाए कि वह इसे अपनी आस्तीन था। संयुग्म ने कहा कि उनकी अगली चाल प्रसिद्ध हिंदुस्तानी के छल्ले थे। उन्होंने दिखाया कि अंगूठियाँ अलग थीं। एक झटका पर वे सभी शामिल हो गए। क्विक मैन फुसफुसाए कि वह अपनी आस्तीन ऊपर एक और बहुत कुछ था। फिर हर कोई सिर हिलाया और फुसफुसाए कि अंगूठियाँ उसकी आस्तीन थीं। जादूगर एक बहुत चिंतित है, लेकिन वह अपनी चाल जारी रखा। कंजूरर को दर्शकों से टोपी मिली और उन्होंने तीस पाँच सेकंड में सत्रह अंडे निकाले। दर्शकों को लगता है कि वह अद्भुत था शुरू किया। फिर क्विकमैन सामने बेंच के साथ फुसफुसाए कि वह अपनी आस्तीन ऊपर एक मुर्गी थी और इसलिए सभी लोगों ने इसे फुसफुसाए कि उसकी आस्तीन के ऊपर बहुत सारे मुर्गियाँ थीं। अंडे की चाल बर्बाद हो गई थी। यह सबके माध्यम से उस तरह चला गया। जो भी चाल उसने किया, उसे एक ही प्रतिक्रिया मिली। ऐसा लग रहा था कि जादूगर ने अपनी आस्तीन छुपाया होगा। जादूगर की प्रतिष्ठा तेज़ी से शून्य से नीचे डूब रही थी। उन्होंने कहा कि एक अंतिम प्रयास के लिए लामबंद। उन्होंने कहा कि वह उन्हें प्रसिद्ध जापानी चाल पेश करेंगे जो हाल ही में टिपररी के मूल निवासी द्वारा आविष्कार किया गया था। वह क्विकमैन की ओर मुड़ गया और उसे अपने सोने की घड़ी देने के लिए अनुरोध किया। यह उसे पारित कर दिया गया था। संयुग्म ने क्विकमैन से पूछा कि क्या उसे उस मोटर में डालने की अनुमति थी और इसे टुकड़ों में पाउंड दिया गया था। त्वरित आदमी सिर हिलाया और मुस्कुराया। जादूगर ने घड़ी को मोटर में फेंक दिया और मेज से एक स्लेज हथौड़ा लगाया और इसे तोड़ दिया। क्विकमैन फुसफुसाए कि वह अपनी आस्तीन यह फिसल गया था। संयुग्म ने उससे पूछा कि क्या वह उसे अपने रूमाल और पंच छेद लेने की अनुमति देगा। वह उसमें दिखाई छेद बनाया। इस बात का असली रहस्य क्विकमैन को मोहित करता है। तब जादूगर ने अपने रेशम टोपी पर नृत्य करने के लिए क्विकमैन की अनुमति के लिए कहा। जादूगर अपने पैरों के साथ टोपी पर पारित कर दिया और उसे कुचल दिया। फिर उसे अपना सेल्यूलाइड कॉलर मिला और उसे उसकी अनुमति से जला दिया। फिर वह अपने चश्मे मिल गया और यह हथौड़ा के साथ तोड़ दिया। क्विक मैन हैरान था और उसने फुसफुसाए कि उसने इसके माध्यम से थोड़ा सा नहीं देखा।
जादूगर ने निष्कर्ष निकाला कि उसने अपनी घड़ी तोड़ दी, अपने कॉलर को जला दिया, अपने चश्मे को तोड़ दिया और उसकी अनुमति के साथ अपनी टोपी पर नृत्य किया। दर्शकों ने स्वीकृति के साथ फैलाया कि कुछ युक्तियाँ थीं जो संयुग्म की आस्तीन तक नहीं की गईं।